हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों, एक अक्टूबर 2020 से सेल पर नया TAX लगने जा रहा है, जिससे रिलेटेड वीडियो मैंने अपलोड भी की थी। लेकिन आज की वीडियो में हम कुछ कन्फ्यूजन्स हैं जिनको क्लियर करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा सभी इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए। तो बजट 2020 से ये नया सेक्शन लाया गया है जो कि आपका एप्लीकेबल होगा फर्स्ट अक्टूबर 2020 से। तो सेक्शन 2061H जो मैं आपके साथ डिटेल में भी डिस्कस कर चुकी हूँ, उसमें कुछ कन्फ्यूजन है जिन्हें हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो ये वाला सेक्शन बेसिकली किसके लिए है दोस्तों, पहले ये जानना आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Every person being a seller, यानी कि सेलर को TCS कलेक्ट करना है। बीइंग अ सेलर, सेलर क्यों कौन है, पहले हम यहाँ पे वो देख लेते हैं। Seller mean a person whose total sale gross receipt turnover from the business carried on by him exceed 10 crore rupees during the financial year immediately preceding the financial year in which sale of good is carried out. तो यानी कि अगर आपके प्रीवियस ईयर की सेल 10 करोड़ रुपए से ज़्यादा है, आप सेलर है, सेलर कौन है, एक पर्सन जो सेल कर रहा है, और आपकी टोटल सेल ग्रोस रिसिप्ट या टर्नओवर पिछले साल की, यानी कि कौन से साल की देखी जा रही है, पिछले साल की देखी जा रही है, अगर 10 करोड़ से ज़्यादा है तो आपको TCS कलेक्ट करना है। तो ये तो एक सिंपल सी चीज़ थी जो हमें अभी तक क्लियर हो रही थी। चलिए अब जो कन्फ्यूजन क्रिएट है दोस्तों वो अमाउंट को लेकर के है, किस वैल्यू पर कलेक्ट करना है, कब कलेक्ट करना है, कितना कलेक्ट करना है, ये कन्फ्यूजन्स हम एक बार यहाँ पे क्लियर करेंगे। तो चलिए अब आपकी सेल मान लीजिए 10 करोड़ से ज़्यादा है, आप सेलर है, आपकी पिछले साल की जो सेल है वो 10 करोड़ से ज़्यादा है। अब आपको क्या करना है, who receive any amount as consideration for sale of goods of the value और aggregate of such value exceeding 50 lakh rupees in previous year other than the goods being exported out of India. तो अब आपको कलेक्ट कब करना है, किस अमाउंट पर करना है, अगर आपकी रिसिप्ट यानी कि बायर से आप रिसीव कर रहे हैं 50 लाख से ज़्यादा तो आपको TCS कलेक्ट करना है। तो ये भी चीज़ हमें क्लियर थी कि कब करना है, किस अमाउंट पर करना है, जो भी 50 लाख से ज़्यादा की अमाउंट आप रिसीव कर रहे हैं। मान लीजिए अगर आप किसी, अ, बायर से 60 लाख की रिसिप्ट्स ले रहे हैं तो 50 लाख से ज़्यादा जितना है यानी कि 10 लाख, तो 10 लाख पर आपको TCS कलेक्ट करना है। अब ये चीज़ भी क्लियर हो गई है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे राइज हो रहा था कि दोस्तों मान लीजिए आपने अभी, अ, रिसिप्ट जो है इस साल में आपने, अ, करी है, 20 लाख की रिसिप्ट करी है, आपकी जो इनवॉइस की वैल्यू थी वो आपकी 60 लाख की थी, लेकिन 20 लाख आपने इस साल में कलेक्ट किए हैं, 40 लाख आपने नेक्स्ट ईयर में कलेक्ट करे हैं, तो भी क्या आपको TCS कलेक्ट करना है? तो नहीं, इस केस में आपको TCS कलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर जो आपकी रिसिप्ट हुई है वो 20 लाख की हुई है, तो आपको इस केस में TCS कलेक्ट नहीं करना। तो ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर अगर आपकी रिसिप्ट 50 लाख से ज़्यादा होती है एक बायर से, तभी आपको TCS कलेक्ट करना है। तो ये सेकेंड पॉइंट था जो हमारी क्वेरी का क्लियर हो गया। अब यह बात आती है कि किस वैल्यू पर कलेक्ट करना है। मान लीजिए कि किस टाइम कलेक्ट करना है, जब आप इनवॉइस रेज करेंगे तब आपको कलेक्ट करना है, या जब आप रिसिप्ट लेंगे उस वक्त आपको कलेक्ट करना है। तो दोस्तों जब आपको रिसिप्ट आप लेंगे, जब आपको पैसा मिलेगा उस समय पर आपको कलेक्ट करना है। तो ये चीज़ें हमें बहुत ज़रूरी है क्लियर होना कि at the time of receipt of such amount, यानी कि जब आप उस अमाउंट को रिसीव करेंगे तब आपको TCS कलेक्ट करना है। तो ये जो कुछ कन्फ्यूजन थी ये क्लियर होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये तीन चीज़ें हमें क्लियर हो गई। क्या-क्या हमें क्लियर हो गई कि सेलर कौन है जिसकी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में जो सेल है वो 10 करोड़ से ज़्यादा है, उसको TCS कलेक्ट करना है। कब करना है? जब आपकी रिसिप्ट एक बायर से 50 लाख से ज़्यादा की होगी। किस अमाउंट पर कलेक्ट करना है? 50 लाख से ज़्यादा जो भी रिसिप्ट की अमाउंट होगी, मान लीजिए 60 लाख की आपकी रिसिप्ट है तो 50 लाख से ऊपर कितना है? 10 लाख, 60 माइनस 50, तो उस 10 लाख पे आपको TCS कलेक्ट करना है। कब करना है? At the time of receipt, यानी कि जब आपको वो पैसा रिसीव होगा उस टाइम पे आपको करना है। नेक्स्ट जो हमारे इंपॉर्टेंट क्वेरी थी कि मान लीजिए 60 लाख का आपका इनवॉइस है, लेकिन अभी इस साल आपको 20 लाख रिसिप्ट हुए हैं, अगले साल आपको 40 लाख की रिसिप्ट हुई है, तो तब भी क्या आपको करना है? तो तब आपको नहीं करना, क्योंकि ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर आपकी रिसिप्ट साठ पचास लाख से ज़्यादा होनी चाहिए। तो ये कुछ क्वेरीज है। नेक्स्ट हमारी एक इंपॉर्टेंट क्वेरी है, इन्होंने कहा है other than the good being exported out of India, तो एक्सपोर्ट पर ये जो है एप्लीकेबल नहीं होगा, अगर आपकी एक्सपोर्ट है तब ये एप्लीकेबल नहीं होगा। अब नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन बन जाता है, अगर आपकी, अ, जो सेल है वो एग्जम्प्टेड गुड्स की है तो ऐसे केस में भी आपको TCS कलेक्ट करना है, क्योंकि सेल की बात की है, अगर विद इन इंडिया है तो आपको TCS कलेक्ट करना है। तो ये चीज़ें आपकी यहाँ पे क्लियर हुई। अब किस अमाउंट से आपको TCS कलेक्ट करना है? 0.1% आपको TCS कलेक्ट करना है। अब किस अमाउंट पे करना है, कब करना है, वो सारी चीज़ें हम ऑलरेडी कवर यहाँ पे कर चुके हैं। तो छी-, ठीक है, एक ये क्वेरीज निकल करके आ रही थी। साथ ही अगर बायर अपना पैन नंबर प्रोवाइड नहीं करता या अपना आधार नंबर सेलर को प्रोवाइड नहीं करता, देन कितना TCS आपका 1% TCS वो कलेक्ट करेगा। तो ये चीज़ भी मैंने आपको क्लियर कर दी थी। नेक्स्ट, ये सेक्शन कब अप्लाई नहीं होगा? If buyer is liable to deduct tax at a source under any provision of the act, अगर आपकी किसी दूसरे, अ, प्रोविजन में आपने TDS उसका डिडक्ट हो चुका है तो उस केस में भी ये सेक्शन एप्लीकेबल नहीं होगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हमारे पास ये आता है दोस्तों, क्या विद GST जो हमारे इनवॉइस की वैल्यू होगी उस पर हमें TCS कलेक्ट करना है, यानी कि विद GST जो हमारी रिसिप्ट्स होंगी उस पर कलेक्ट करना है। मान लीजिए आपका, अ, जो है 40 लाख का गुड है या 50 लाख का गुड्स है, उस पर आपने GST की अमाउंट ऐड करी, वो 70 लाख हो गए, तो क्या विद GST आपको उस 70 लाख पे जो है TCS कलेक्ट करना है? तो यस, GST की अमाउंट को कंसिडर किया जाएगा इसके अंदर। GST ऐड होने के बाद जो हमारी वैल्यू आएगी, अगर वो 50 लाख से ज़्यादा की है तो हमें TCS कलेक्ट करना है। ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें जो हैं ये क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी क्वेरीज हैं जो कि आ रही थी TCS की कलेक्शन को लेकर के, जो मैंने आपकी इस वीडियो में क्लियर की है। इससे रिलेटेड अगर और भी आपकी कोई क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you for watching.